कि बहुत ही सराइनी है यह बिटिया कुमार जाकांक्षा सिंग्ग उन से भी बहुत ही मेधा भी रही है नीट परिक्षा के पूर्व नाम जीवन मिशन स्कून कसिया कुशी नगर से कक्षा दस्की परिक्षा सताने दस्वलब चे परिक्षा दस्वलब चार्व कर दस्वलब चार्व नाम जीवन में बहुत ही संवानी इस्थांटार किया था इसके अलावार कुमार जाकांक्षा की रुची संगीत में और बैडमिटर्टन केलने में भी है इस तरह से बिटिया बहु आयामी परिभा की और मुझे प्रश्वार से कि इस परिवा से ये बहुत आगे जाएगी और प्रदेश के साथ साथ अपने देश का नाम भी रोशन देदेगी बिटिया ये इमस नहीं दिली में नियूरो सजरी में विशेश सिक्षा करना चाहती है इनकी मातर पिता गुवी में इस अफसर पर बिश्र सुप से बढ़ाई देना चाहता हूं उन्हीं के सतकर्मों का उन्हीं की आशी मात्त का ये फाल है क्योंकि बच्चे इसे का कहते है हमारे हाँ की बाते हैं पर बाते हैं पूत पिता के खलमा तो मातर पिता के ही सुकर्मों से बच्चे आगे बढ़ते हैं और बच्चों के अपने महल पी होती है इस अफसर पर ये हमारे की बड़े समान की बाते है कि मानिये मुखमंती जी ने कुमारिया कंचा को समानित करने कि मुझे आज यहां पर बुलाया है और आप से मिलना मतलब मेले मतलब सपना पूरा होने जैसा है यह मेरे जम्तिगी का सबसे अच्छे दिनों में से एक है और बाकी जोगी लोग इसको देख रहे हैं मैं उनसे यही कहना चाहूंगी कि हमेशा अपने सबनों को अपने इराद को उचा रखिये और उसको उस चीज को हासिल करने के लिए आपकी जीवन में जितनी भी आपको कठिनाई है सामने आ रहे हैं उसको एज अपर्चुनिटी लीजे और आगे बढ़िये और एक लाइन में कहूं कि अगर सक्सेश चाहिए तो उसके लिए क्या जरूरी है तो हा करना चाहूंगे कि जो आपने मतलब भी मिशन सकती जो लॉंच किया है मतलब मुझे उससे बहुत जादा मतलब प्रेड़ना मिली है और नारी साशक्ति करड़ के बारे मैं आप जो सोचते है उसके लिए मतलब मैं की बहुत बड़ी आभारी हूं तहने वाद है माने मुझे निगे प्रेड़ना से जुक्त बड़ी प्रेश में झाल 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 उत्तर प्रदेश के मेधावी छातरों के लिए साथ साथ बाले काओं के लिए आज का दिन बहुत महत्तुपून है नेशनल इजिबलिटी कम इंटेंस इग्जैमिनेशन 2020 में उत्तर प्रदेश की कुशी नगर जन्पत की बालिका कुमारी आकांसा सिंग ने पुरे देश के अंदर नीट की स्परिक्सा को टॉफ किया उनका जन्व उत्तर प्रदेश के कुशी नगर जन्पत में हुआ और अपनी प्रारंबिक सिक्सा उन्होंने उत्तर प्रदेश के अंदर ही प्राप्त करने के उपरांद इस परिक्सा की तैयारी की सबसे बड़ी बात यह है कि इस परिक्सा में उन्हें सत्परस्ट तंग प्राप्त हुए हैं कुमारी आकांसा सिंग को उनकी माता जी इस्तिमती रूची सिंग जी को उनके पिता सी राजेंदर कुमार राउ जी को और परिबार के सभी सतस्यों को मैं सबसे पहले फिर्दै से बधाई देता हूँ उनका विनंदन करता हूँ और कुमारी आकांसा सिंग समेद प्रदेश की सभी बालिकाओं को इस उपलब्धी के लिए हिर्दै से बधाई देता हूँ उनका विनंदन भी करता हूँ सबसे बड़ी बात यह है कि एक सामान्य परिवार में जन्म लेकर यद्द्यपी पारवारिक प्रिष्ट भूमी सेक्सा से जुड़ा हुआ है लेकिन उस सबके वाबजोद ओचे रादों के साथ ही परिष्टरम और पूरे धेनिस्टा के साथ लगन के साथ लक्स को प्राप्ट करने की जो एक तमन्ना होती है उसे प्राप्ट करने की जो एक उत्कट इच्छा सक्ती दिखती है वह कुमारी आकांसा सिंग ने अपने परिष्टरम से अपने लगन और अपने मेहनत से करके दिखाया कि प्रदेश के लिए और देश के सभी बालिकाओं के लिए एक अतिन्ती गौरव का च्छन है मैं इस उसर पर कुमारी आकांसा सिंग को उनके परिवार के सभी सदस्यों को रदेश से बढ़ाई देता हूँ मेरे साथ में यहाँ पर मेरे साथ में चिकिस्सा सिक्सा और बित्त मंत्री सिशुरेश खन्ना जी भी हैं प्रदेश के मुख्य सच्यों स्यार के तिवाडी जी हैं अपर मुख्य सच्यों चिकिस्सा सिक्सा डॉक्टर रजनीस दुबे जी हैं अपर मुख्य सचिव, माद्यमिक सिक्सा अपर मुख्य सचिव, ग्रहे अपर मुख्य सचिव, सुचना के साथ ही सभी बरिष्ट हमारे प्रसासनिक अतिकारीकन भी साउसर पर यहां मौजूद हैं। बालिकाओं को स्कूल भेजने से कहीं न कहीं कोताई परतते हैं या भेदभाव करते हैं बालक और बालिकाओं के बीच में। स्वावय कृप से इनीट की परिक्सा में उन्होंने टॉप किया है। उनकी जो फॉस्ट जो प्रात्मिक्ता होगी प्रवेस की वहां उन्हें प्रवेस मिलेगा। वहां पर उन्हें प्रवेस निश्चित मिलेगा। लेकिन प्रदेश सरकार की तरफ से हम लोग उनके वहां पे जो भी यूजी की पुरी पड़ाई में जितना भी उनका खर्चा आएगा। प्रवेस से लेकर के लाजिंग फूटिंग के लिए मैं समझता हूँ कि मैं मुख्य शचितरब्रदेश से कहूँगा कि वह पूरा परिवार से उसकाव लेकर के और वन टाइम ही इसको पूरा धन्दा सी उनको प्लब्द करवादें जिससे बाद में ना उस्चे गुरूप से फिर परिवार को भटकना न पड़े किसी प्रकार की कोई समस्या न होने पाए देपरदेश सरकार इस चीश को बहन करेगी इसमें पूरा सहयूग करेगी और मैं मारी आकांसा सिंग से भी इस बारे में कहूंगा कि उन्होंने जो मेहनत औ इसको अनुवरत बनाई रखें क्योंकि यूजी में प्रवेस लेने के बाद फिर पीजी इसके बाद मेडिकल की जो आगे की सुप्रे स्पेसलिटी की नई नई चीजें सामने आई हैं यह एक चैलेंज होगा और नोंने स्वेम ही कुसी नगर जन्पत के प्रवेस को देखत प्रवेस क्योंकि मुझे रखता है कुछी नगर जन्पत में कोई भी निरो सर्जन नहीं है तो इन्हों ने स्वेम निरो सर्जन बनने काने ने क्या देखें यह हैं भाव कि हम जिस प्रवेस से हैं जिस प्रिष्ट भूमे से हैं वहां की आउसिक्ता क्या है और उस आउसिक्ता के अन्डूप अपने आपको योग्य बना करके फिर वहां की उस आउसिक्ता की पूर्थी करने में अपना योग्दान दे सकें कुशी नगर उत्तरप्रदेश का एक सिमावर्ती जन्पद है और उस जन्पद में अभी हम लोग जिस एक मामारी को नियंतर्ण करने में हमें सफ़लता प्राप्त हुई है इनसे प्लाइटिस को सबसे ज़्यादा प्रकोब इनसे प्लाइटिस का जिन जन्पदों में होता था उनमें से कुशी नगर एक है सौभाई गुर्प से स्वास्ते सेवाओं की देश से हम लोग वहाँ एक नया मेडिकल कॉलेज दे रहे हैं लेकिन मेडिकल के छेतर में जो नए सोध हो रहे हैं और नए सुप्रस्पेसलिटी की नई प्रांचे चल रही हैं प्रारम हुई है इसमें उनके लिए एक बहुत अच्छा उसर प्राप्त होगा मैं इस उसर पर उन्हें हिर्दे से वधाई देता हूँ और उनकी इस उपलब्दी के लिए उनका और उनकी परिवार के सभी सदस्यों का हिर्दे से बिनंदन भी करता हूँ और विश्वास करता हूँ कि अपने परिश्रम से अपनी मेहनत से वो अपनी मेरिट को इसी प्रकार से बनाए रखेंगी और आने वाले समय में भी राज्य सरकार उन्हें हर संभव हर प्रकार की मदद देगी इस विश्वास के साथ मैं एक बार फिर से उनको और उनके परिवार के सभी सदस्यों को तो मैं इस बात के लिए बदाई दूंगा ही मुझे लगता है कि गाउं की अगर सड़क नहीं बनी होगी तो जिलादिकारी कुशीन अगर इस बात को सुनिश्चित कर लेंगे कि उस बालिका के ही नाम से उस सड़क को बनाने के लिए असका है क्योंकि ये मेरिट के आदर पर साथ-साथ अन्य बालिकाओं के लिए रोल मोडल बनेगी हम लोगोंने इसी चीज़ के लिए सारदिय नौरात्री की प्रथम 33 परतिवदा से एक मिसंज सक्ति का एक कारिकरम प्रदेश के अंदर लागू किया है देखे जब तक जब कोई सक्ति साली होगा तो वा सम्मान भी अपना बना सकता है और स्वाबनंबन का जीवन भी आगे गुजरवशर कर सकता है मिसंज सक्ति उसी अभ्यान का एक हिस्सा है पहले चरण में जाग रूपता का ब्यापक पैमाने पर हर एक स्तर पर ये कारिकरम निरंदर चल लाए है इसके बाद जहां भी कोई चैलेंजज होंगे उनके समाधान का रास्ता निकालना ये दितिये चरण का होगा इसके बाद फिर बागे इन्फोर्समेंट की जहां कारवाई करनी पड़ेगी उसके लिए भी प्रदेश सरकार ने अपनी पूरी कारियोशना तैयार की है लेकिन जागरुकता बहुत बड़ा पक्स है इसका और इस जागरुकता के कारिक्रम के साथ इस प्रकार की बालिकाओं को समाज के सामने लाना उनके माध्यम से अन्य बालिकाओं को भी आगे बढ़ने के लिए प्रेडित करना एक बड़ी उपलब्द्य होगी मैं एक बार फिर से हमारी आकांसा सिंग ने नकेवल अपने इस नीट में प्रतमस्तान प्राप्ति किया बलकि मिसंद सकती कि इस अविहान कवि उन्होंने सराह है और मैं उन्हें इस बात के लिए स्वस्त करता हूँ कि राज्य सरकार इन सभी कारेक्रमों को बहुत मजबूती और प्रतिवादता के साथ आगे बढ़ने का कारे करेगी मैं एक बार फिर से कुमारी आकांसा सिंग और उनकी पुरी परिवार को उनकी माता जी उनकी पिदाजी और परिवार के सभी सुदस्यों को इरदे से बदाई देता हूं और विश्वास भी करता हूं कि वह अपने इस मेरिट को इसी प्रकार से निदंतर आगे बनाने रखने में सफल होगी सबकी प्रति मेरी शुब कामना है धन्यवाद जे पुस्तक तो बच्चे के लिए अबता हूं वाँ अज़ का दिन मतलब मेरी जिन्दिगी का सबसे बड़ो दिनों में से एक है यह मेरा सपना था कि मैं मुखे मंतरी जी से मिलूं प्रधान मंतरी जी से मिलूं तो मेरा वो सपना पूरा हुआ है जो बहुती जादा अच्छा लग रहा है मैं उनको भी धन्यवाद देना चाहूंगी कि उन्हों ने मुझे लायक समझा कि आज मुझे यहां पर बिलाया और मुझे सम्मानित किया और आगे मैं और मेहनत करना चाहूंगी ताकि आसी ही अपने प्रदेश का नाम और पूरदेश का नाम रौश्या